अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूंगा कि glitter किस तरह से आप लोग लगा सकते हो। लास्ट वीडियो में भी मैंने शेयर कर दिया था, बट इसमें कुछ नई नई टेक्निक्स होंगी, नई नई चीज़ें होंगी सीखने के लिए आप लोगों के। और वीडियो को फुल वॉच कर लीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। बहुत मेहनत के साथ ये भी वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। अच्छा, यहाँ पे मेरे पास है कुछ क्रोमेटिक ग्लिटर्स, कुछ क्रीमी शेड, सीलर भी मैंने रख लिया है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग पार्टी वेयर में जो है पार्टी makeup में किस तरह से glitter apply कर सकते हो और Bridal में किस तरह से apply कर सकते हो। ये सारे के सारे ग्लिटर्स जो है वो इनहेंस ब्यूटी के हैं। इनहेंस ब्यूटी के अलावा कोई भी अदर ब्रांड का glitter नहीं है। यहाँ पे आपको नज़र भी आ रहा होगा। सबसे पहला स्टेप जो है उसमें आपको बताऊंगा पार्टी makeup में आप किस तरह से glitter लगा सकते हो, चाहे आपका क्लाइंट हाई glitter मांग रहा हो या लो बहुत मीडियम से मांग रहा हो, sparkling dust मांग रहा हो, किस तरह से लगाओगे तो वो जान लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास है three D pigment, sorry four D pigment है, डस्ट पिगमेंट है। ये बहुत कमाल का पिगमेंट है। इसमें चार चार शेड्स आते हैं। आप लोग एक बार apply करोगे तो इसमें चार शेड्स आएंगे। ये इनहेंस ब्यूटी के पेज से आप लोग बाय कर सकते हो। इंस्टाग्राम का भी पेज है, आप लोग मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर दीजिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ ऊपर भी लगा दूंगा। यहाँ आप लोग के सामने ही मैंने सीलर apply कर लिया, एक ड्रॉप इसका apply किया, कोई मेटेलिक शेड या कुछ मैंने apply नहीं किया। आप लोग पार्टी makeup में इस तरह से भी चला सकते हो, अगर ज़रूरत हो तो नीचे कोई शेड भी apply कर सकते हो एज अ बेस। तो यहाँ पे इसका आप लोग पिगमेंट देख सकते हो किस कदर पिगमेंट आया है। आपको मैं apply करके दिखा देता हूँ। लास्ट वीडियो में मुझे कमेंट आया था कि आप आईज़ पे apply करके दिखाएं, रियल आई पे, तो इंशाल्लाह मैं tutorial कोई बनाऊंगा आप लोगों के लिए, तो उसमें आप लोग को apply करके मैं दिखा दूंगा। और भी मेरे काफ़ी ट्यूटोरियल्स हैं जिनमें मैंने apply किया है, आप लोग चाहे वो भी देख सकते हो जाके। अच्छा, ये मैंने apply कर दिया, आप लोग इसका पिगमेंट देख सकते हो कितना कमाल का है। और इसी तरह से आप लोग पार्टी makeup में इसे यूज़ कर सकते हो। अब दूसरा जो है मैं आपको apply करके दिखाऊंगा, नीचे मेटेलिक शेड apply करके दिखाऊंगा, क्रीमी शेड पहले, उसके ऊपर फिर आपको sparkling dust apply करके दिखाऊंगा। इस तरह से भी आप पार्टी makeup में यूज़ कर सकते हो। ये बहुत मज़े का शेड है, एक मेहंदी कलर में, जो कि माइयों की ब्राइड पे बहुत ज़्यादा ये makeup, eye makeup में यूज़ किया जाता है। शेड बहुत कमाल का शेड है। अच्छा, इसी शेड में मेरे पास sparkling dust भी है, तो मैं चाह रहा था कि आप लोग को क्रीमी शेड apply करके उसके ऊपर sparkling dust apply करना सिखाऊं। इससे ये होगा कि आपका पिगमेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आएगा और जो है शेड के लाइट होने के चांसेस नहीं होते। इसके ऊपर मैंने एक ड्रॉप जो है उस सीलर का रख लिया, इस तरह से ऊपर apply कर लिया और उसको फिंगर की हेल्प से अच्छे तरीके से जो है वो स्प्रेड कर लिया। हल्का सा ड्राई कर लेना है, ज़रूरी नहीं कि आप लोग वेट पे ही ऊपर glitter फेंकेंगे तो वो फिर चिपक जाएगा साथ ही, ये अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अच्छा, sparkling dust आप लोग देख सकते हो उसी शेड के अंदर है और इसके ऊपर मैं apply कर रहा हूँ और अब आप इसका कमाल देख सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म का लग रहा है शेड, बहुत ज़्यादा पॉपअप करेगा और स्टे भी करेगा, बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी हो जाएगा जब आप इसे डबल शेड में apply करेंगे तो। आप इसकी शाइन देख सकते हो।
अच्छा अब इसको बंद करके साइड पे रखते हैं। नेक्स्ट मैं आपको शेड लगा के बताता हूँ यहाँ पे कि आप लोग कौन सा शेड यूज़ कर सकते हो। सारे नए नए शेड्स मैं यहाँ पे यूज़ करके आपको दिखा रहा हूँ। कुछ इनहेंस ब्यूटी के मुझे नए भी रिसीव हुए हैं शेड्स तो मैंने कहा कि आप लोग को साथ वीडियो भी बना दूंगा, सिखा दूंगा, लगाना सिखा दूंगा और शेड्स भी नए नए दिखा दूंगा। तो जैसे कि ये मायो makeup में जो शेड यूज़ होता है, मेहंदी के लिए बहुत ज़बरदस्त और कमाल का शेड है। अच्छा उसके बाद मैं आपको जो है वो क्रीमी शेड एक और लगा के दिखाता हूँ, जैसे कि इनहेंस ब्यूटी का ये इंटरफेरेंस है, मैंने थोड़ा सा लिया, इसके लिड में से ही मैंने थोड़ा सा ले लिया, तो इसको मैं स्वैच इस तरह से कर दूंगा। ये सिल्वर से कलर का पर्ल शेड का बहुत मज़े का ये कलर है। आईब्रो को इन्हेंस करने के लिए, हाईलाइट करने के लिए, इनर कॉर्नर को, चाहे आप फेस को भी हाईलाइट कर सकते हो, बहुत मज़े का ये शेड है। अब इसके ऊपर जो है मैं आपको एक और थ्री डी पिगमेंट लगा के दिखाऊंगा, सॉरी फोर डी पिगमेंट जो होता है, इसमें से भी आपको चार पांच शेड मिलेंगे। बहुत कमाल का पिगमेंट है। अगेन मैंने सीलर लगा ली लगा दिया थोड़ा सा। आप चाहे तो यहाँ पे अगर ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग करना चाहते हो, आप चाहते हो कि ट्वेंटी फोर आवर्स तक स्टे करें, तो फिर आप जो है वो यहाँ पे ले सकते हो glitter glue, sorry eye lashes glue, वो भी आप लोग वाइट यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग इसकी शाइन देख सकते हो, बहुत ज़्यादा कमाल की शाइन है। आप लोग आई लैशेज ग्लू से भी इसे apply कर सकते हो, बट ये भी glitter जो है ट्वेल्व से थर्टीन हॉर्स तक ना कहीं नहीं जाता। अब आपको मैं गोल्डन कॉपर से कलर पे sparkling dust लगाना सिखाऊंगा, दिखाऊंगा। आप लोग इसे पार्टी makeup में यूज़ कर सकते हो। अगर Bridal भी आप लोग ज़्यादा हैवी नहीं करना चाहते तो आप लोग इसे Bridal में भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, जो लोग मुझसे makeup Classes लेना चाहते हैं या उसके अलावा makeup बुकिंग करवाना चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करके मुझसे makeup की इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। Makeup Classes के बारे में भी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। Zero three one one five nine one eight seven four seven इस नंबर के व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो मुझसे। अच्छा, ये मैंने apply कर लिया मेटेलिक शेड, उसके बाद मैंने ऊपर सीलर apply किया, देन मैंने ये बहुत कमाल का ग्रीनी एंड गोल्डन बीच में शेड आ रहा है, बहुत ज़बरदस्त शेड है यार, ये आप लोग लाजमी परचेज़ कर लीजिएगा। इन शेड्स के नंबर तो कुछ के हैं और कुछ के नहीं है, तो आप लोग जब इनहेंस ब्यूटी के पेज पे जाएंगे तो आप उनसे स्क्रीनशॉट भी लेके ये मेरी वीडियो का पूछ सकते हो। और इसके अलावा आप लोग जब उनसे चार्ट लोगे नंबर्स का तो आपको उसमें ये शेड्स सारे मिल जाएंगे। अच्छा, अब जो है मैं आपको Bridal में यूज़ करके दिखाऊंगा कि आप लोग Bridal में किस तरह से यूज़ कर सकते हो। उसके लिए मैंने अगेन एक मेटेलिक क्रीमी सा शेड लिया, उसको मैंने अब आर्म पे apply कर दिया क्योंकि हाथ पे मेरे जगह नहीं रही थी, तो इसलिए मैं यहाँ पे आर्म पे आपको apply करके दिखा रहा हूँ। अब अगेन मैं यहाँ पे सीलर apply करूँगा, थोड़ा सा लूँगा और इसके ऊपर जो है मैं आपको sparkling dust पहले apply करके दिखाऊंगा, उसके बाद क्रोमेटिक glitter apply करेंगे और देन हम ऊपर चंक्स apply करेंगे। इतना लंबा प्रोसीजर आप लोगों ने नहीं करना। आप चाहे तो Bridal में भी नीचे से क्रीमी शेड मिस कर दें, ऊपर sparkling dust apply कर दें, या फिर sparkling dust को मिस करके आप लोग सिंपल क्रीमी शेड apply करें, ऊपर क्रोमेटिक glitter apply करें, देन आप लोग चंक्स apply कर सकते हो।
अब जो है sparkling dust मैं apply करूँ आप लोग के सामने, आप लोग देख सकते हो ज़्यादा मैं लेयर्स जो है वो नहीं बनाऊंगा, हैवी हैवी बहुत लाइट लाइट सी मैं लेके apply करूँ, क्योंकि मुझे पता है थ्री तीन से चार लेयर्स मैंने देनी है, तो इसलिए थोड़ी थोड़ी चीज़ लेके मैं apply कर रहा हूँ। आप लोग को ज़रूरत नहीं है तीन से चार लेयर्स देने की, आप सिंपल क्रीमी शेड apply करें या मेटेलिक शेड, उसके ऊपर जो है क्रोमेटिक glitter apply करें, then आप लोग चंक्स apply कर लें। वो भी अगर आपकी Bridal जो है क्लाइंट की चॉइस है तो तब आप लोग apply कर सकते हो, अदरवाइज़ आप sparkling dust या glitter से ही काम चला सकते हो। अब जो है sparkling dust apply करने के बाद मैंने अगेन सीलर को apply किया इसके ऊपर, क्योंकि हमने क्रोमेटिक glitter भी इसके ऊपर apply करना है, तो थोड़ा सा स्प्रेड कर लूँगा। अब मैं लूँगा क्रोमेटिक glitter जो कि गोल्डन कलर में है। glitter मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह का जो है वो glitter है गोल्डन कलर में, आप लोग ले सकते हो इस तरह का। मोस्टली इस तरह के ग्लिटर्स होते हैं तो लोग apply कर रहे होते हैं, लेकिन वो बाज़ दफ़ा बहुत गंदा भी लुक दे रहे होते हैं, तो आप लोग जो है sparkling dust apply कर लिया करो। क्रोमेटिक glitter apply करने के बाद आप लोग देख सकते हो किस तरह का रिजल्ट आ रहा है। अब जो है मैं चंक्स apply करूँगा, तो इसके लिए मुझे अगेन ऊपर सीलर लगाना होगा। चाहे तो आप दूसरी जो है वो लैशेज वाली ग्लू भी ले सकते हो, christine की या जो भी होगी वो आप लेके उससे भी चंक्स apply कर सकते हो। इसको आप लोगों ने ज़्यादा स्प्रेड नहीं करना, बस आइज़ की लिड की जो मिड होती है वहाँ तक आप लोगों ने स्प्रेड कर देना है, बस लिड की आई लिड की मिड के अंदर थोड़ा सा बस apply कर देना है। पाँच से छः चंक्स हों तो बस वो काफ़ी होते हैं। तो अब आप लोग इसकी जो है वो देख सकते हो किस तरह का ये लगेगा eye makeup पे, eye makeup में आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक और भी बात बता दूं, मैं ऑनलाइन क्लासेस देना स्टार्ट कर रहा हूँ, इंशाल्लाह बहुत जल्द स्टार्ट करूँगा। जो लोग मुझ मेरे चैनल पे एक्टिव नहीं हैं वो जल्दी आ जाएं, एक्टिव हो जाएं, ताकि आप लोग भी कुछ सीख सको। बहुत से कमेंट्स आ रहे थे पहले, तो कुछ दिनों के लिए मैं बिज़ी था, इस वजह से उस वक्त नहीं स्टार्ट कर सका, बट अब मैं फ्री हूँ तो मैंने सोचा कि आप लोग को makeup Classes देना स्टार्ट कर दूँ, तो इंशाल्लाह आप लोग जो है वो आ जाओ, एक्टिव हो जाओ। अब जो है दूसरा शेड मैं आपको सिल्वर apply करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे sparkling dust मैंने सिंपली apply की, इसके ऊपर मैं चंक्स आपको apply करके दिखाऊंगा। आप लोग इस तरह से भी कर सकते हो, सिंपली आप लोग sparkling dust apply करो, कोई ज़रूरत नहीं है बड़े बड़े ग्लिटर्स या लेयर्स देने के झंझट में नहीं पड़ना। बस ये सिखाने का मेरा मकसद इसलिए था कि क्लाइंट्स की कुछ चॉइसेस होती हैं तो उस वजह से आप लोग भी मजबूर हो जाते हो, बट आप लोग को मजबूर होने की ज़रूरत नहीं, आप लोग इस तरह से कर सकते हो। अच्छा, सिल्वर कलर मैंने apply किया, अब पहले सीलर apply किया, उसके बाद सिल्वर sparkling dust, then फिर मैंने दोबारा सीलर apply कर दिया। अब यहाँ पे मिड में ही मैं चंक्स लगा के आप लोग को दिखाऊंगा। चंक्स आप लोग देख सकते हो, वाइट कलर के चंक्स हैं, आप लोग ये मल्टी कलर्स पे यूज़ कर सकते हो। ये भी थ्री डी चंक्स हैं, हर कलर इन चंक्स के अंदर आता है, आप लोग ये देख सकते हो। बहुत कमाल के ये चंक्स हैं और बहुत ज़बरदस्त शेड्स हैं इन हैंड्स ब्यूटी के, ये आप लोग देख सकते हो। साथ साथ आप लोगों ने ब्रश से डस्ट ऑफ भी करते रहना है, क्योंकि बेस अगर आप पहले बना लेंगे तो बाद में आपको फिर glitter लगाना या eye makeup करना glitter से बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। तो बेहतर यही है कि आप लोग पहले eye makeup किया करो, glitter वगैरह लगा के फ्री होके then आप लोग बेस किया करो।
इंशाल्लाह आगे क्लासेस में मज़ीद आपको डिटेल से सिखाऊंगा ताकि आप लोग हर तरह का मेकअप कर सको, सीख सको, प्रैक्टिकल भी उसमें होंगे और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आप लोग को। अब मैंने लाइट सा एक ये भी मेहंदी सा कलर है, इसको भी मेटेलिक शेड मैंने apply कर दिया बहुत थोड़ा सा। इसके ऊपर जो है मैंने apply किया सीलर। फिर अब मैं वही अगेन sparkling dust मेहंदी कलर वाली लूँगा। ये बहुत कमाल की sparkling dust है, आप लोग देख सकते हो। इस तरह से मैं apply करूँगा, ये आप लोग देख सकते हो इसके स्वैच हल्का से ही मैंने apply किया। अब इसके ऊपर मैं आपको चंक्स apply करके दिखाऊंगा। ये चंक्स जो हैं ये मल्टी कलर देते हैं। आप लोग ऐसे चंक्स लें कि उसमें हर कलर आना चाहिए, तो वो चंक्स जो है वो बेहतर होते हैं। अब आप लोग के साथ मैं चंक्स जो है वो शेयर कर देता हूँ। उससे पहले मैं अगेन सीलर लगा लूँगा। सीलर नहीं, आप लोग एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हो। पार्टी मेकअप में, ब्राइडल में मत रिस्क लीजिएगा एलोवेरा जेल का, क्योंकि वो जो है वो समर्स में बिल्कुल भी स्टे नहीं करेगी और पार्टी मेकअप में भी समर्स में स्टे नहीं करेगी। अगर मीडियम वेदर हो तो फिर आप लोग एलोवेरा जेल से भी लगा सकते हो। तो इनहेंस ब्यूटी के जो ग्लिटर्स हैं बहुत ज़्यादा कमाल के हैं। ये आपने कहाँ से परचेज़ करने हैं, इंस्टाग्राम का पेज है, वहाँ से आप लोग परचेज़ कर सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।